नमस्कार मित्रों आज के बेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि मकर रासी वालों का 10 अगस्त 2020 का दिन कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीबन में क्या क्या होने वाला है अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस बेडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना लेकिन उससे पहले इस बेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और इस बेडियो के नीचे जै बजरंग बली कमेंट कर दें दोस्तों इस वीडियो के अंत में आपके आजिके दिन का सुभ रंग, सुभ अंक और उपाई है जिस उपाई को अगर आप आजमाते हैं तो आजिके दिन आपके जीवन में कहीं कोई पड़ेशानी, कहीं कोई समस्या नहीं होगा मित्रों अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है तो आप लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके आज के दिन के कामकाज काड च्छत्र के बरे में मित्रों कामकाज के दिश्टी कौन से आज का दिन आपके लिए सामान ने से थोरा सा नीचे है आज के दिन अपने काम काज में आपको लापडवाही से बचना होगा आज के दिन जिस भी काम में आप हाथ लगाते हैं तो प्रियास ये करें कि उस काम को खत्म कर देना है उस काम का पडिनाम अपने पक्ष में लाना है और आज के दिन किसी भी काम को आप अधूरा छोरने से बचने का प्रियास करें वैसे अगर आपके दामपत्य जीवन की बात करें तो बैवाहिक जीवन के दृष्टी कौन से आपका समय अच्छा बीतेगा आज के दिन आपके जीवन साथी के साथ आपका शम्बंध बहुत ही जयादा मजबूत बहुतर और सांदार होगा लेकिन अगर आपके सुवास्थ की बात करें तो सुवास्थ के दृष्टी कौन से आपका समय सामाने से बहुत जयादा नीचे है आज के दिन अपने रहन सहन और अपने खान पान के परती आप साबधानी बरतने का प्रयास करें आज के दिन आप अपने खान पान के परती अगर लापडवाही करते हैं तो आने वाले शमय में आपके शुवास्थ के मामले में आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा इसके बाद है आपका धन शम्पती तो पैसों के द्रिष्टी कौन से आपका समय अच्छा बीतेगा आप में से जो भी लोग सट्टे बाजी करते हो तो आज के दिन उन लोगों को फाइदा बहुत जयादा होगा आज के दिन आपके दैनिक जीबन यापन के लिए पैसे काफी जयादा मात्रा में रहेंगे और पैसों की कहीं कोई शमस्या आज के दिन आपके जीबन में नहीं होगी इसके बाद है आपका घर पडिवार तो पाडिवारिक जीबन के द्रिष्टी कौन से भी आपका समय अच्छा बीतेगा आज के दिन आपके घर पडिवार में सभी लोगों के शाथ आपका शम्बंध मजबूत होगा इसके बाद है आपका प्रेम संबन्ध तो प्रेम संबन्ध के दृश्टी कोन से आपका समय अच्छा बीतनेगा आज के दिन आपके शंबंध में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई समस्या नहीं होगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका समय बहतर और सांदार होगा तो उपाई बहुत ही ज्यादा सामानी है आज के दिन आप सुर्ज उदे के समय सुर्ज नमस करें आपका शमय सांदर हो जाएगा आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है लाल और मेरून आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंक है चार यनी की फोर तो मित्रों यही था आपके आज के दिन का रासी फल इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्रा इंस्टाग्राम ट्वीटर हर जगह सेयर कर दें तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद जैसी आराम